Seven things that you must keep in mind when you are designing your business logo. ये कौन सी सात चीज़ें हैं जब आप एक नया काम शुरू कर रहे हैं, सिर्फ ये नहीं देखना किस दिन उसकी रजिस्ट्री है, बिज़नेस का नाम क्या है, शुभ दिन, लकी कलर्स, बट ये भी देखना है कि आपके बिज़नेस का लोगो जब आप डिज़ाइन कर रहे हैं, इन सात बातों का ध्यान ज़रूर रखें। अब वो क्या है? Hi everyone, this is Jaya Karamchandani और आज आपसे शेयर कर रही हूँ कि जैसे एक व्यक्ति का चेहरा उसकी आइडेंटिटी है, पर्सनालिटी है। बात करने से पहले व्यक्ति का चेहरा दिखता है तो व्यक्ति उससे एक गेस करता है या ये समझता है इसकी पर्सनालिटी कैसी है। वैसे ही एक कंपनी के प्रोडक्ट या सर्विसेज से जुड़ने से पहले लोग उसका लोगो देखते हैं, नाम बाद में देखते हैं, लोग उस लोगो के साथ उसको आइडेंटिफाई करते हैं। फिर वो नाइकी हो, एडिडास हो या आप कोई भी फेवरेट brand ले लें, आपका लोगो हेल्प करता है आपकी कंपनी को घर घर तक पहुंचाने में, एक brand बनने में। brand वो है जिससे लोग जुड़ पाते हैं। इसमें लोगों का एक बहुत इम्पॉर्टेंट पार्ट है। आज आपसे शेयर कर रही हूँ कि आप जो काम कर रहे होते हैं, जिस इंडस्ट्री से जुड़े हैं, उसमें जब उस लोगो का डिज़ाइन किया जाता है तो उसके तत्व को ध्यान में ज़रूर रखें। जैसे अगर आपका काम अग्नि तत्व से जुड़ा हुआ है, आप शेफ़ हैं, फायर इंडस्ट्री, होटल इंडस्ट्री या आपकी रेस्टोरेंट ओनर हैं, या फूड डिलीवरी से जुड़े हुए हैं, या वर्कआउट से जुड़े हुए हैं, या आप ट्रेनर हैं, या आपकी जिम है, वो कोई भी काम जिसमें अग्नि तत्व की प्राथमिकता है, that's the primary thing in that, the fire element. अग्नि का रंग लाल, अग्नि में एक तेज होता है। आपको अपने काम की इंडस्ट्री, उसके तत्व को अपने लोगों में कैप्चर करना है और उसके शेप्स होते हैं। जैसे अग्नि तत्व का ट्रायंगल हो गया, जब एक लौ, एक आप कुछ भी कैंडल भी जलाते हैं तो उसका जो एक शेप आता है उसमें कुछ कलर्स होते हैं। यही अग्नि तत्व आप भोजन भी बनाती है। अग्नि फायर एलिमेंट आपकी इलेक्ट्रिसिटी में भी है। तो जब आप logo design कर रहे हो, आपको ये ध्यान रखना है कि जो आप काम कर रहे हैं वो किस तत्व से जुड़ा है, उस तत्व के रंग कौन से, किस इंडस्ट्री से जुड़ा हुआ है, पहली चीज़। दूसरी चीज़, जब व्यक्ति एक logo design कर रहा होता है, लोगो देखकर आपका पर्पस क्या है। जैसे एक व्यक्ति डॉक्टर के पास जाता है तो उसका पर्पस होता है अपनी पीड़ा का समाधान। जब आप एक बिजनेस शुरू कर रहे हैं, आपका पर्पस क्या है?
पहली चीज़ तो इंडस्ट्री देखी, दूसरी चीज़ पर्पस क्या है? क्या आप खुद को एक brand बनाना चाहते हैं? क्या आप घर घर में एक रोज़मर्रा का प्रोडक्ट बनना चाहते हैं? आपका पर्पस है कि आपका एनुअल टर्नओवर ग्रोथ ये हो, या आपका पर्पस है लोगों के दिलों के साथ जुड़ना? तो ये जो पर्पस है that should reflect in the logo. अब जैसे एप्पल का लोगो है, ये परफेक्ट एग्जाम्पल है जिसमें बाइट ऑफ एप्पल, एप्पल एक फ्रूट है। जब आप एक फल खाते हैं आपके मुंह में एक स्वाद भी आता है। बेस्ट लोगों में आपका क्या इंटेंशन है, सिर्फ तत्व का समावेश नहीं होता, रंगों के ज़रिए, शेप्स के ज़रिए, साथ ही साथ में सेंसेस। अब एक brand है परफ्यूम की, शनेल, परफ्यूम से उसको कनेक्ट किया गया, लेकिन उसको नाम को भी जब पुकारा जाता है, उसके लोगों को भी देखा जाता है, उसको कैप्चर करने की इंटेंशन थी सेंस, स्मेल की। एप्पल, हालांकि एप्पल नहीं है, वो एक फ्रूट नहीं है, फूड इंडस्ट्री से जुड़ा नहीं है, इंटेंशन, एसेंस कैप्चर किया गया है पंचतत्वों का, वन ऑफ द सेंसेस। तो दूसरी चीज़ आपको ध्यान रखनी है, आपका पर्पस क्या है, उससे जुड़ी हुई जो सेंस है उसे आपको उसमें एक्टिवेट करना है। तीसरी चीज़ होती है कि लोगों के शेप्स, कुछ लोग लोगो ऐसे क्रिएट करते हैं कि फ्लो नहीं है, उसे कर्व दिया, जैसे नाइकी का है लाइक अ टिक मार्क, लेकिन नाइकी के में स्ट्रॉन्ग एजेस नहीं आए हैं, इट फ्लोज। तो जब कभी आप logo design करें, पॉइंट एजेस को कम से कम रखें, ब्रेक कम से कम दें लाइंस को, एक फ्लो में लेकर आएँ। चौथी चीज़, जब कभी आप logo design भी कर रहे हैं, आपके काम का पर्पस, आपकी इंडस्ट्री, एजेस का ध्यान रखने के साथ साथ आपको ये भी देना है कि आपका कर्व नीचे ना आ रहा हो डिज़ाइन का। अक्सर लोग इन्फिनिट सिंबल बनाते हैं, बहुत सारी ब्रांड्स हैं। अब अगर आपका काम, आपका प्रोडक्ट ग्रास रूट्स लेवल पे कोर लोगों के साथ जोड़ना है, अब एक फार्मिंग का कंपनी है प्रोडक्ट की, वो चाहती है फार्मर्स के साथ जुड़े, वो ग्रास रूट्स लेवल पे ज़मीन का काम, तब लोगों का कर्व नीचे जाएगा, लेकिन कितना जाएगा, किस डिग्री पे जाएगा, उस चीज़ का ध्यान रखना है। आमतौर पर सर्कल या ओवल या कर्व्ड लाइंस अच्छी होती हैं। इसके बाद पांचवी चीज़, जब आप लोगों को डिज़ाइन कर रहे होते हैं, लोगो आपकी आइडेंटिटी है। You need to capture the essence of your vision and mission. बहुत सारे लोगों का लोगो उनका अपना नाम बन जाता है।
जैसे सिग्नेचर आपका लोगो ही है जो आपको brand बनने में हेल्प करता है, आपकी आइडेंटिटी ही है। सिग्नेचर के जितने लूप्स होते हैं, डॉट्स होती हैं, स्ट्रोक्स होते हैं, उन सबको स्टडी किया जाता है। वैसे ही जब आपका लोगो है, गोल्डन रेशियो का प्रोपोर्शन को ध्यान रखा जाता है ताकि वो एनर्जी का फ्लो बना रहे। वहाँ पे अगर ब्लॉक होता है तो अक्सर आपने देखा होगा कंपनीज काफ़ी टाइम स्पेंड करती हैं नेम्स डिसाइड करने में, रजिस्ट्रेशन डेट, क्या काम करेंगे, लोगों पे ध्यान नहीं देती। That logo is in fact your identity. लोग लोगों से बता पाते हैं कि what exactly this company is, नाम कहीं नहीं लिखा हो। दुनिया की बेस्ट कंपनीज को उठा के देख लीजिए। अब एक रेड साइन जैसे स्टॉप साइन लोगों को मेंटली रजिस्टर हो गया है कि अगर ये रेड कलर का है, ये शेप है तो मतलब रुक जाओ। हॉस्पिटल के लिए क्रॉस यूज़ किया जाता है आमतौर पर, health care, physical care, medical care. Logo आपको ये ध्यान रखना है कि वो शेप क्या आपकी इंडस्ट्री से रेजोनेट करता है। जैसे ओम है, स्वास्तिक है, ये मेंटली कल्चरली सालों दर सालों, पीढ़ी दर पीढ़ी इस चीज़ से एसोसिएट हुआ है कि it captures the energy of knowledge and faith. यहीं अगर ओम का सिंबल आप लोगों में देते हैं अपनी फैक्ट्री के लिए, मैन्युफैक्चरिंग के लिए, there will be no alignment from the faith perspective. तो कहीं आपके लोगों के इन पैरामीटर्स में डिस्कनेक्ट तो नहीं आया है, because faith based, the cultural faith also plays an important role in the shape of your logo. And one of the most important thing, जब व्यक्ति logo design करते हैं, एक लकीर खींचने से, आड़ा तिरछा कुछ देने से वो लोगो नहीं हो जाता। You have to balance the colors of the industry, you have to incorporate जिसकी कंपनी है उसमें कितने पार्टनर्स हैं, हर एक की डेट ऑफ बर्थ और कुंडली अलग है, उनके अंक क्या हैं, उनकी कुंडली में जो हाउस उन्हें गेन्स देगा, ग्रोथ देगा, उनके प्लैनेट्स क्या हैं, उनकी महादशा कौन सी चल रही है, किस पर्पस के लिए कंपनी क्रिएट की गई है। इन बातों का जब जब आप ध्यान रखते हैं logo design में, तब जाके वो लोगो कनेक्ट होता है लोगों से। एंड में एज अ बोनस टिप यहाँ ये ज़रूर कहूँगी, जिस दिन आप कंपनी को रजिस्टर करते हैं वो भी एक अंक है, एक प्लैनेट है। आपका जो जन्म हुआ वो भी एक अंक है और प्लैनेट है। देर आर सम शेप्स, कुछ शेप लोगों में अंकों से जुड़े हुए हैं, उन अंकों के साथ अलाइनमेंट उन शेप्स का होना चाहिए। जब वो कंपैटिबिलिटी होती है, जैसे शादी के लिए व्यक्ति कंपैटिबिलिटी देखता है, बिजनेस शुरू करने के लिए कंपैटिबिलिटी देखता है कि जिसके साथ कर रहा पार्टनर के साथ है या नहीं, लोगों के शेप्स की भी कंपैटिबिलिटी होनी चाहिए आपके अंकों के साथ।
आपने बहुत कंपनीज देखी होंगी रातों रात बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गई, बहुत देखी होंगी रातों रात दे डिसअपियर, या समय के साथ कल they were at the peak of the success and suddenly they got into some legal issues और ट्रबल्स, क्योंकि शेप्स जो हैं वो अगर कंपैटिबल नहीं है पर्पस ऑफ विजन और मिशन के साथ, तब भी ये डिस्कनेक्ट होता है। Purpose of the logo is कि लोगों के साथ जुड़े, उनके दिलों से जुड़े और उसकी बिजनेस में ग्रोथ दे। Check your logo. मुझे ज़रूर बताएं कि आपके अनुभव में आपने देखा कि ऐसे कौन सी कंपनीज हैं जिनके लोगों हैज़ रियली हेल्प, उनके कंपनी के लोगों ने उनको हेल्प करा है काफ़ी आगे बढ़ने में। इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। मिलती हूँ आपसे, टेक केयर।